कोलकाता के सबसे बड़े क्ले मोडिलर्स हब कुमार तुली के एक कोने में इस छोटे से कमरे में चौशप साल के अमित रंजन करमाकर रेडियो रिपेरिंग की दुकान चलाते हैं ये जानकर ताज्यूब होता है कि 2023 में कोलकता में एक रेडियो रिपेरिंग की दुकान आज भी चल रही है रहगीरों के लिए ये दुकान अजूबे से कम नहीं है यहां तरह तरह के रंग रूप के रेडियो उन्हें चोंकाते हैं मन में सवाल उठता है कि क्या रेडियो के दीवाने आज भी है पहले यहां कलाकार, भोजरी विक्रेता, प्लास्टिक के खिलोने बनाने वाले और रेडिमेड गार्वनेंट का काम करने वाले रेडियो पर बहुत से कारिक्रम सुनते थे क्रिकेट, फुटबॉल की कमेंटरी, न्यूज, फिल्मी गाने सुनते थे रेडियो के हवा महल, महिला महल जैसे कारिक्रम भी काफी लोकप प्रिय थे लेकिन कलर टीवी आने के बाद रेडियो घरों से गायब हो गया कर्मकार के पास कोलकता वासियों के अलावा ऐसे ग्रहक भी हैं जो सेकड़ों किलोमीटर दूर से उनके पास रेडियो टेप रिकॉरडर या स्टीरियो की मरम्मत कराने आते हैं और खुश होकर घर लॉट्ट कर्मकर की दुकान पर एक गेजट की मरम्मत कराने में 50 रुपए से लेकर 100 रुपए तक का खर्चाता है जपनामी काजी आशी तक हना बाष कतावे आट वर शथर शथर अट राट वर शथर शथर श्रम्मत καणाच्ण ligand कर्माकर का काम अच्छा चल रहा है लेकिन उन्हें अफसोस है कि उनकी अगली पीड़ी में उनका हुनर जानने वाला कोई नहीं होगा उनके बेटे को परिवार की विरासत को आगे बढ़ाने में कोई दिल्चस्पी नहीं है रेडियो रिपेरिंग की इस दुकान का आगे क्या होगा ये बड़ा सवाल है जैसे ही शाम ढलती है और कुमार तुली में चहल पहल बढ़ जाती है कर्माकर शाम की उप्रार्थना के लिए अगर बत्ती जलाते हैं और किसी रेडियो या टेप रिकॉडर की मरमत के लिए हुआ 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 है